अभी ऐसा है कि गांव-गांव में इस 26 तारीख को ट्रैक्टर परेड की तैयारी हो रही है। कल ही आपने देखा होगा कि 700-800 ट्रैक्टर सीकर में पूरा मार्च किया है, 12 गांवों से होते हुए सीकर शहर में आकर के जिला कलेक्टर को दिया है। वैसे ही मांडेता पंद्रह बीस गाँवों में 200 से ज़्यादा ट्रैक्टरों ने मार्च किया है। इसी तरह से नागौर के डीडवाना तहसील में 500 ट्रैक्टरों ने मार्च किया है और हर कलेक्टर को, एसडीएम को ज्ञापन दिया है। अगर सरकार 26 तारीख से पहले किसानों की मांगों को नहीं मानेगी तो दिल्ली में गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को किसानों का ट्रैक्टर परेड होगा। वो अभी पुलिस कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर आके किसान नेताओं से, मोर्चे के, संयुक्त मोर्चे के नेताओं से वार्ता भी की है। मैं समझता हूँ इस देश के संविधान ने उस संविधान को लागू करने का गणतंत्र दिवस के रूप में 26 जनवरी 1950 से मनाते आए हैं। न केवल देश की राजधानी बल्कि हर जगह, हर सरकारी संस्था में और व्यक्तिगत भी सभी संस्थाओं में गणतंत्र दिवस मनाते हैं। और इस संविधान को जिस तरह से तहस नहस, संविधान और संवैधानिक संस्थाओं को तहस नहस करने का इस देश की सरकार ने पिछले छः साल में किया है, निश्चित रूप से वो एक जन जन तक ले जाने का इस गणतंत्र परेड का है। देश की राजधानी में भी होगी, प्रदेशों की राजधानी में भी होगी, जिला हेडक्वार्टर, तहसील हेडक्वार्टर, हर गांव में किसान ट्रैक्टर परेड करेगा। और इस संविधान, संवैधानिक संस्थाएं और संवैधानिक अधिकारों पे जो हमला कर रहे हैं, आप देख रहे हैं कि haryana की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने यहाँ शाहजहाँपुर खेड़ा बॉर्डर पे रोक रखा, आज 36 दिन हो गए। इसी तरह से लोगों को राशन लेके आने में अड़चने डाल रहे हैं, दवाइयाँ लाने में अड़चन डाल रहे हैं। ये देश का संविधान, संवैधानिक अधिकार है कि जनता का कोई भी हिस्सा अपने मांगों के लिए डेमोन्स्ट्रेशन कर सकता है। ये सर्वोच्च न्यायालय ने भी बार-बार इस बात को दोहराया है। तो ये देश की सरकार जो अर्ध फासिस्ट सरकार है, ये न संविधान को मानती है, न संवैधानिक संस्थाओं को मानती है, केवल और केवल आम मेहनत कश को धर्म, जाति, क्षेत्र, भाषा के नाम से बांट करके कंपनियों को मालामाल करना चाहती है और इसी के आधार पे तीन काले कानून लेके आई है। सब सार्वजनिक संस्थाएं, चाहे रेल हो, बैंक हो, बीमा हो, हवाई अड्डा हो, शिक्षा हो, चिकित्सा हो, सब देसी और विदेशी कंपनियों के हवाले कर चुकी है और अब देश की खेती और किसानी को भी कंपनियों के हवाले करना चाहती है, जिसके खिलाफ लगातार कई महीनों से आंदोलन है और ये दिल्ली के चौतरफा अनेकों मोर्चे लगे हुए हैं जो दो महीने भी होने जा रहे हैं और सवा दो महीने भी सवा महीना भी होता जा रहा है। तो लगातार ये संघर्ष जो इस भारत देश का अभूतपूर्व और ऐतिहासिक आंदोलन है। किसानों ने आंदोलन जरूर शुरू किया था, लेकिन मजदूर हो, विद्यार्थी, नौजवान, महिला, वकील, डॉक्टर, कर्मचारी, हर ये जन आंदोलन बन चुका और न केवल देश में बल्कि दुनिया के भी अनेक देशों में जो अमन पसंद है, न्याय पसंद है, वो तमाम देशों में भी और चुने हुए प्रतिनिधि भी इस आंदोलन के समर्थन में अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, ज्ञापन दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। तो पूरी दुनिया का अभूतपूर्व और ऐतिहासिक आंदोलन है। निश्चित रूप से देश की सरकार हारेगी और देश का किसान और आम जनता जीतेगी। ऐसा है कि देश की सरकार ने इस आंदोलन को जिस तरह से प्रवोक करने की, कि इससे प्रवोक होकर के किसी न किसी तरह की हिंसा हो जाए और सरकार को इस आंदोलन को तोड़ने की हो जाए। खालिस्तानी भी कहा है, माओवादी भी कहा है, पाकिस्तान और चीन के समर्थन से चलने वाला भी कहा है और ये भी कहा है किसान नहीं है। अब देश की सरकार भी मान चुकी है इस देश के किसान को अपमानित करने का, इस देश को किसान और किसान के विशेष तौर से युवा और युवतियों को प्रवोक करने की भी सब कोशिशें उनकी धत बता दी है किसान ने और देश की जनता ने। और न केवल प्रवोक करने की, उकसाने की कोशिश की, बल्कि इस देश के बांटने की भी कोशिश की। मैं समझता हूँ सबसे बड़ी सफलता इस ऐतिहासिक और अभूतपूर्व आंदोलन की है, जो आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी जो जंगे आज़ादी के वक्त अंग्रेज़ों की गुलामी करती थी और इस देश में 1925 से जब से आरएसएस का स्थापना से लेके आज तक इस देश की मेहनत कश जनता को धर्म, जाति और क्षेत्र के आधार पर बांटने की कोशिश कर रही थी। ये आंदोलन है जो उनकी बांटो लूटो राज करो की नीति को बहुत बड़ा एक करारा जवाब आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी को दिया है। इस आंदोलन में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और तमाम धर्मों के, तमाम भाषाओं के आप देखेंगे इस साजा खेड़ा बॉर्डर पर भी Rajasthan है, haryana है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, केरल है, आंध्र प्रदेश है, बंगाल है और आसाम के डेलीगेशन भी आज निश्चित रूप से पहुंचेगा। मतलब पूरा मिनी भारत शाहजहांपुर बॉर्डर पे है और पूरे देश का किसान इस सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ संघर्ष है। ये नहीं है कि ये पैसा बढ़ाया गया है, इसमें से इतना पैसा वापस कर दो। उस नीति, जिस नीति ने उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति ने चार लाख किसानों की जान ले ली है, आज देश का किसान कर्जे में दबकर आज भी आत्महत्याओं का दौर है और उसके आगे वाला खेती किसानी को तबाह करने के जो काले कानून लेके आए, मैं समझता हूँ उन कानूनों के खिलाफ का मतलब उस नीति के खिलाफ संघर्ष है।
जो पब्लिक प्रॉपर्टी थी, पब्लिक अंडरटेकिंग, जितने भी संस्थाएं इस देश की 130 करोड़ लोगों की जनता के टैक्स से बनी थी, वो कंपनियों को बिगैर एक टक्के पैसे के, चाहे हवाई अड्डा हो और अडानी को दिया गया है, प्राइवेट रेल चलाने की उनको इजाज़त दी जा रही है, बैंक हो, बीमा हो, शिक्षा हो, चिकित्सा हो, खदान हो, कोई चीज़ नहीं छोड़ी है उनको देने के। इसलिए इस नीति के खिलाफ संघर्ष है और निश्चित रूप से नीति और उस नीति का ही नतीजा है कि न केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया में कुछ मुट्ठी भर लोगों के पास धन संपदा इकट्ठी हो गई और 2008 से जो मंदी का दौर है आज 2021 में भी है और तय रूप से न केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया में इन नीतियों के खिलाफ जो ज़बरदस्त आंदोलन चल रहा है, निश्चित रूप से एक सामाजिक राजनीतिक परिवर्तन करने का शुरुआत है। और आखिर में ये मंदी भी जब भी टूटेगी, किसान कर्जे में दबकर आत्महत्या कराए, ये जब भी होगा जब ये पूरा राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन होगा।